तो दोस्तों हम पढ़ रहे थे विद्वान, और विद्वानों में हमने पांच विद्वान पढ़ लिए थे। जलवायु विज्ञान से संबंधित विचारक या विद्वान हम पढ़ रहे थे। अब हम पांचवा पढ़ेंगे, छठवां पढ़ेंगे जॉर्ज हेडली। जॉर्ज हेडली दोस्तों ब्रिटेन से संबंधित थे और सिंगल सेल सर्कुलेशन दिया था, जिस में फेरल ने संशोधन किया था ना आगे चलकर, वह पहला पार्ट इन्हीं ने दिया था सिंगल सेल। और इनकी कोशिका को इनके नाम से ही हेडली कोशिका कहते हैं। यह है उष्णकटिबंध से संबंधित है और वो कौन सी थी, फेरल वाली मध्य अक्षांशों से संबंधित, ठीक है। इसे प्राथमिक संचरण भी कहते हैं, फेरल वाले को द्वितीय संचरण भी कहते हैं। हेडली कोशिका के उलट जाने से ही मानसून की उत्पत्ति होती है, ये इन्होंने बताया था, ठीक है। तो हेडली के बारे में पता चल गया। ल्यूक होवार्ड, ल्यूक होवार्ड दोस्तों वापस ब्रिटेन के मौसमविद थे। बादलों का वर्गीकरण किया था। जब भी हम बादलों का वर्गीकरण पढ़ते हैं तो ल्यूक होवार्ड का नाम पढ़ ही लेते हैं। ब्रिटेन में इन्हें मौसम विज्ञान का पिता कहा जाता था, ठीक है। इसके बाद में गिलबर्ट वाकर, सबको पता है गिलबर्ट वाकर के नाम से वाकर ने वाकर संचरण दिया था, और वाकर जिसे हम दक्षिणी दोलन भी बोलते हैं, और ब्रिटेन का मौसमविद था ये, ब्रिटेन के रहने वाले थे। नेपियर शो, नेपियर शो के नाम से आपको जेट वो याद आ रही होगी, शोभ सीमा। शोभ सीमा का नामकरण करने के लिए ही नेपियर को सबसे ज़्यादा जाना जाता है। ब्रिटिश मौसमविद थे नेपियर शो भी। और शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात की उत्पत्ति से संबंधित गतिक या लहर सिद्धांत बहुत बार नेट के एग्जाम में पूछा गया है। गतिक और लहर सिद्धांत किसने दिया था, तो नेपियर शो ने दिया था। कब दिया था, अठारह सौ इक्यानवे में। किससे संबंधित है, शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों से संबंधित है, उनकी उत्पत्ति के बारे में बताया है। फिर है दोस्तों विल्हम बर्कनीज। विल्हम बर्कनीज नॉर्वे का मौसम विज्ञानी था और मौसम की व्याख्या हेतु प्रसिद्ध था। इसकी पुस्तक का नाम है मीट्रियोलॉजी और हाइड्रोग्राफी, मीट्रियोलॉजी व हाइड्रोग्राफी। और विल्हम बर्कनीज का बेटा था जैकब बर्कनीज। दोनों बाप बेटों ने मिलकर शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात का ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत दिया था। देखो लहर सिद्धांत तो किसने दिया था, नेपियर शो ने, और शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति का ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत किसने दिया था, इन्होंने दिया था जैकब और विल्हम बर्कनीज ने। अपने यहाँ उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति के सिद्धांत नहीं चलते दोस्तों, अपने यहाँ शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवातों की उत्पत्ति के ही चलते हैं। तो इनके बारे में ये दो ही सिद्धांत मेन है, एक तो ध्रुवीय सिद्धांत, एक लहर सिद्धांत। तो लहर सिद्धांत दिया था नेपियर शो ने और ध्रुवीय सिद्धांत दिया था जैकब बर्कनीज और विल्हम बर्कनीज ने। हेलबोर सोलबर्ग इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी कभी पूछ ले कि कहाँ का विद्वान था, तो नॉर्वे के ओस्लो का विद्वान था। वायुमंडलीय तरंगों के बारे में बताया, ज्वार भाटे की उत्पत्ति से संबंधित बात बताई और समुद्री दोलन के बारे में बताया। टॉर बर्गरान दोस्तों बहुत बार पूछा जाता है टॉर बर्गरान के बारे में। स्वीडन के मौसम वैज्ञानिक थे, वर्षा होने की प्रक्रिया को समझाया था, मतलब इन्होंने बूंदों के निर्माण को समझाया था कि वायुमंडल में बूंदें बनती कैसे हैं। और इन्हीं बूंदों के बारे में पहले वैगनर ने बात की थी, जिसको इन्होंने और स्पष्ट किया था, तो इसलिए इनके सिद्धांत को वैगनर बर्गरान फिंडरसन थ्योरी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, वैगनर बर्गरान फिंडरसन थ्योरी।
वायु राशि व वाताग्र निर्माण को इन्होंने बताया था और इन्होंने दो शब्द दिए थे, वाताग्र निर्माण, वाताग्र को इंग्लिश में फ्रंट्स बोलते हैं, तो इन्होंने दो शब्द दिए थे, एक तो फ्रंटोजेनेसिस और एक फ्रंटोलाइसिस। फ्रंटोजेनेसिस का मतलब होता है वाताग्र निर्माण और फ्रंटोलाइसिस का मतलब होता है वाताग्र विघटन। न जाने कितनी बार ज्योग्राफी में नेट के एग्जाम्स में क्वेश्चन आ गया, फ्रंटोजेनेसिस फ्रंटोलाइसिस शब्द किसने दिया था, मतलब पूछ लिया। वाताग्र से संबंधित दो तीन चार क्वेश्चन आते ही आते हैं पेपर में, ठीक है। अब है दोस्तों सी एच सी जी रॉसबी, है ना, स्वीडन के मौसम विज्ञानी थे और रॉसबी तरंगों की खोज की थी। रॉसबी तरंगें उच्च वायुमंडल में चलने वाली तीव्र गति से जो चलती हैं वह जेट धारा ही होती है, जिन्हें इन, इन्होंने इनके नाम पे रॉसबी तरंगों के नाम से जाना जाता है। पीटरसन, पीटरसन दोस्तों नॉर्वे के वैज्ञानिक थे और डी डे वेदर निर्माण की प्रक्रिया, मतलब पीटरसन ने भी बादल और बूंदों से संबंधित कई सारे सिद्धांत दिए थे, तो डी डे वेदर प्रक्रिया को समझाया था। बुक का नाम है इंट्रोडक्शन टू मीट्रियोलॉजी। क्या नाम है? Introduction to to meteorology. P Koteswaram अपने भारत के विज्ञानी थे, भारतीय मौसमविद जन्म, देखो भारतीय मौसमविद थे, अपने भारत के बहुत कम वैज्ञानिक हुए हैं मतलब ज्योग्राफी से रिलेटेड, जिनमें पी कोटेश्वरम का नाम बहुत मतलब फेमस नाम है। तो जन्म इनका 1915 में हुआ था। 1975 में भारतीय मानसून की उत्पत्ति से संबंधित मतलब इन्होंने सिद्धांत दिया था, जिसके लिए उन्हें पद्म भूषण भी मिला था। इन्होंने बोला ऊपरी वायुमंडल में उत्तरी भारत में पछुआ जेट स्ट्रीम का पता लगाया था। ऊपरी वायुमंडल में उत्तरी भारत के ऊपर एक जेट स्ट्रीम का पता लगाया, जिसने जिसे उन्होंने पछुआ जेट स्ट्रीम का नाम दिया। और दक्षिणी एशिया और उत्तरी अफ्रीका के ऊपर इन्होंने पूर्वी जेट धारा का पता लगाया, जिसका संबंध किससे था? तिब्बत के पठार के उष्मन से था। इन्होंने बोला कि तिब्बत का पठार जब गर्म होता है ना तो उसका बहुत बड़ा योगदान होता है भारतीय मानसून की उत्पत्ति के संबंध में। तो पूर्वी जेट धारा, पश्चिमी जेट धारा, इन्होंने कई सारी चीज़ें हमारे मानसून के बारे में बताई। देशांतरीय मानसून कोशिका का इन्होंने पता लगाया था और जापानी प्रोफेसर मोंग तू यिन के साथ मिलकर भारतीय मानसून की उत्पत्ति को समझाया था। देखो इनके साथ काम करने वाले जो थे वो थे जापानी प्रोफेसर मोंग तू यिन, और इनके सिद्धांत जो इन्होंने दिया था भारतीय मानसून का सिद्धांत, और इसको नाम जाना जाता है, नाम है इसका पूर्वी जेट धारा सिद्धांत। क्या है? पूर्वी जेट धारा सिद्धांत। तो इंडिया के हैं कोटेश्वरम जी, तो थोड़ा सा याद रखिएगा। सी डब्ल्यू थार्नथवेट आपने नाम सुनते याद आ गया होगा, जलवायु का वर्गीकरण करने वाला विद्वान था। तो सबसे पहले तो पूछते हैं कहाँ का था, बहुत बार पूछा गया है। विश्व की जलवायु का वर्गीकरण किया था। इनकी ये बुक न जाने कितनी बार पूछी गई है, the climate of North America, ठीक है। 1931 में, फिर 1936 में इसमें संशोधन किया और जलवायु का वर्गीकरण किया। सांख्यिकीय आधारों पर जलवायु का वर्गीकरण किया था, आपको पता ही है, ए जलवायु और बी जलवायु, सी जलवायु। इन्होंने जलवायु वर्गीकरण के दो आधार बनाए थे, तापीय दक्षता, वर्षा प्रभाविता। और फिर उसने वर्षा प्रभाविता को हटा के संभाव्य वाष्पोत्सर्जन को 1948 में आधार बनाया था। तो तापीय दक्षता, वर्षा प्रभाविता, संभाव्य वाष्पोत्सर्जन, तीनों नाम थार्नथवेट से रिलेटेड है, अमेरिका का है। The climate of North America इन्होंने बुक लिखी थी। व्लादिमीर कोपेन का भी नाम आपने जलवायु वर्गीकरण में सुना होगा, तो जर्मन जलवायुवेत्ता थे, बहुत बार पूछा जाता है कोपेन कहाँ के थे, तो जर्मन थे। और 1921 में इकतीस में वर्षा और तापमान के आधार पर विश्व का जलवायु वर्गीकरण। दोस्तों ये भी पूछा जाता है कि निम्न में से जैसे कोपेन ने किस आधार पर जलवायु वर्गीकरण किया, थार्नथवेट ने किस आधार पर जलवायु वर्गीकरण किया, तो ये भी याद रखना है, वर्षा और तापमान के आधार पर जलवायु वर्गीकरण किया था। ट्रिवार्था अमेरिकन जलवायुवेत्ता थे, कौन थे? अमेरिकन जलवायुवेत्ता। बुक, इनकी जो बुक है ये बहुत फेमस है, बहुत बार पूछी गई है, एन इंट्रोडक्शन टू क्लाइमेट, और यही फेमस है। वैसे एक ही दो बुकों का नाम लिखा है मैंने, यही वाली पूछी जाती है, एन इंट्रोडक्शन टू क्लाइमेट, और दूसरी बुक का नाम है द अर्थ प्रॉब्लम क्लाइमेट, है ना। इसके साथ ही ये जनसंख्या भूगोल वेत्ता थे। जनसंख्या भूगोल में आप ट्रिवार्था के सिद्धांत भी पढ़ोगे, तो दोनों ही थे। और जे एच के एंड्रू ब्रिटिश जलवायुविद थे, कोई इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इनके बुक का नाम थोड़ा सा याद रख लीजिएगा, जी the climate of the continent. तो ये दोस्तों हमारे उन्नीस विद्वान थे जो मैंने जलवायु विज्ञान में से पहले अलग से विद्वान छाटे थे और इनके बारे में कि इसने किस बुक लिखी थी, कौन सा सिद्धांत दिया था। लगभग मैंने अपने जलवायु विज्ञान के सारे सिद्धांत और मोस्ट बुकों का नाम बता दिया है इसके अंदर ही। तो एक बार एडमंड हेले देख लो, एडमंड हेले कहाँ के थे? ब्रिटेन के थे और तापीय संकल्पना दी थी। कोरियोलिस बल ने, इन्होंने कोरियोलिस बल दिया था, कोरियोलिस ने फ्रांसिस वैज्ञानिक थे और मतलब कोरियोलिस बल क्या होता है वो आप डिटेल में आप पढ़ लेना। हरमन फ्लोन जर्मन थे, the climate weather climate and weather इनकी फेमस बुक है और इसने फ्लोन ने मानसून उत्पत्ति की गतिक संकल्पना दी थी। सी एच डी बाइस बैलेट इन्होंने वायुदाब की दिशा से संबंधित सिद्धांत दिया था, डच वैज्ञानिक थे। विलियम फेरल अमेरिका के थे, फेरल और फेरल कोशिका सिंगल सेल सर्कुलेशन में इंप्रूवमेंट किया, वो सब इन्होंने बताया। जॉर्ज हेडले, जॉर्ज हेडले ने प्राथमिक परिसंचरण मतलब हेडले कोशिका सिंगल सेल सर्कुलेशन जो था इन्होंने दिया था और ब्रिटेन के थे। ल्यूक होवार्ड बादलों का वर्गीकरण किया था, ये भी ब्रिटेन के थे। गिलबर्ट वाकर वाकर कोशिका दी थी, ये भी ब्रिटेन के थे। नेपियर शो एक तो शोभ सीमा का नाम दिया और एक शीतोष्ण चक्रवातों से संबंधित गतिक सिद्धांत दिया था। विल्हम बर्कनीज नॉर्वे के थे, मीटियोरोलॉजी हाइड्रोग्राफी बुक लिखी थी और अपने बेटे के साथ मिलकर शीतोष्ण चक्रवातों की उत्पत्ति का इन्होंने ध्रुवीय सिद्धांत दिया था। हेलबर सोलबर्ग इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। टार बर्गरान ने फ्रंटोजेनेसिस फ्रंटोलाइसिस दो शब्द इंपॉर्टेंट हैं और एक वेगनर बर्गरान फिंडरसन थ्योरी बूंदों के निर्माण वाला सिद्धांत इन्होंने दिया था। रॉसबी ने रॉसबी तरंग बताई थी, जो तीव्र गति से जेट धारा चलती है वही रॉसबी तरंग होती है। पीटरसन इंट्रोडक्शन टू मीटियोरोलॉजी और डी डे वेदर प्रक्रिया। पी कोटेश्वरम 1915 में जन्म, उन्नीस सौ पिचहत्तर में पद्म भूषण भारतीय मानसून की उत्पत्ति का सिद्धांत दिया और पूर्वी जेट धारा सिद्धांत इनके मानसून की उत्पत्ति के सिद्धांत को बोला जाता है। थार्नथवेट, थार्नथवेट ने 1931 में the climate of North America किताब लिखी, विश्व के जलवायु का वर्गीकरण किया, सांख्यिकी आधार बनाए और तापीय दक्षता संभाव्य और वर्षा प्रभाविता दो आधार शुरू में बनाए, बाद में संभाव्य वाष्पोत्सर्जन को आधार बनाकर 1948 में पुनः इन्होंने जलवायु का वर्गीकरण किया। कोपेन जर्मन जलवायुवेत्ता थे और विश्व की जलवायु का वर्गीकरण इन्होंने किया था वर्षा और तापमान के आधार पर। ट्रीवार था अमेरिकन जलवायु वेत्ता थे, इनकी बुक याद रख लो बस, और एक कहाँ के थे ये याद रख लो, and introduction to the to climate. और केंड्रू इनकी बुक का नाम है द क्लाइमेट ऑफ कंटिनेंट्स। अब दोस्तों ये तो हमारे उन्नीस विद्वान हो गए। अब इनकी जो बुक्स हमारे बीच में जो नाम आए हैं वो मैं जैसे कि आपको हमेशा बोलती हूँ पीछे के पेज पे लिख के रखती हूँ। तो आज जो हमने बुक्स पढ़ी climate and weather Herman Flohn की है, anthropogenic climate change Herman Flohn की है, मीटियोरोलॉजी हाइड्रोग्राफी बर्कनीज की है, introduction to the meteorology Peterson की है, water from weather P Koteswaram की है, the climate of North America 1931 में किसने लिखी थी भाई ये? ये लिखी थी थार्नथवेट ने, थार्नथवेट की है। और विश्व का जलवायु वर्गीकरण 1936 में, दोनों बुक्स किसकी हैं? थार्नथवेट की। An introduction to the climate Trewartha उन्नीस सौ चौवन में लिखी थी, the earth problem climate Trewartha उन्नीस सौ इक्यावन में लिखी थी, the climate of continents Kendrew ने लिखी थी। आज याद नहीं होगा लेकिन रेगुलर रेगुलर इनको पढ़ोगे ना धीरे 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 तो ऑटोमेटिक बुक्स भी याद होने लगेंगी, दिमाग में कहीं ना कहीं छपने लगेंगी। अगर डेली मतलब ये एक साथ लिखते रहोगे और डेली जब इनको पढ़ोगे ना तो ऑटोमेटिक याद होने लगेंगे। तो अब बताइए दोस्तों कि आपको कैसा लगा मतलब वीडियो, अगर ठीक लग रहा है तो मैं कंटिन्यू करूं, और अगर आपके वही व्यूज़ आए थोड़े बहुत तो मैं कंटिन्यू नहीं करूँगी। इन वीडियो से आप ये देख सकते हो कि शॉर्ट नोट्स मैंने कैसे बनाए थे और आप किस तरह से अपनी तैयारी कर सकते हो। बाकी वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.